Hello guys, welcome to vision online study. I am Yuvraj Malik and आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ CTET2018 के बारे में, जैसा कि टॉपिक लिखा हुआ है। और साथ में ये भी बताना चाहता हूँ कि आज मैं आप 15 20 से 20 मिनट हम बातें करने वाले हैं। और डेफिनेटली अगर आप B Ed, B T C, J B T, D El Ed या डी एड से रिलेटेड हैं और आपने सीटेट का फॉर्म भरा है तो आपको जरूर फायदा मिलने वाला है। तो शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले मैं यही कहूँगा कि 15 मिनट रुकें, थोड़ा समझें और डेफिनेटली आपको फायदा मिलेगा। तो शुरू करते हैं वीडियो। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर आप बीएड से रिलेटेड हो तो आप पेपर 2 भरने वाले हो फिलहाल तो, क्योंकि अभी पेपर 1 के लिए बीएड को वैलिड नहीं किया है सीटेट ने। 3 बार संशोधन हुआ था, लेकिन फाइनली डिसीजन हुआ कि बीएड को प्राइमरी में नहीं लिया जाएगा। सो, फिलहाल मैं पेपर 1 के लिए बात कर रहा हूं, यानी बीटीसी, जेबीटी, डीएलएड, डीएड जो भी एलिमेंट्री एजुकेशन 1 टू 5 के लिए हैं, तो ये पेपर 1 के लिए वैलिड होते हैं। फिलहाल इनकी बात करते हैं, फिर बाद में 5 मिनट बाद बीएड की बात करेंगे, ठीक है। सो पेपर 1 के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है याद रखें कि इसमें एनवायरमेंट आती है, साइंस नहीं आती, ठीक है। और एनवायरमेंट में हम 25 तक मार्क्स ला सकते हैं, याद रखें। और साथ में जो साइको आती है, यानी जिसको हम शिक्षण बोलते हैं, एजुकेशन, सीटेट के पेपर में, उसमें भी हम 22 प्लस ला सकते हैं इजीली। इन दो चीजों पर हमें ज्यादा फोकस करना है। साथ में अगर आपका गणित मैथ थोड़ा सा भी अच्छा है तब भी हम इसमें 20 प्लस नंबर ला सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर हम बात करें हिंदी की और साथ में संस्कृत या फिर इंग्लिश, ठीक है, बिना पढ़े हम हिंदी में 18 से 20 मार्क्स ला सकते हैं, थोड़ा बहुत भी पढ़ के। और इंग्लिश टू संस्कृत में 15 मार्क्स। तो बेसिकली अगर हम इन सबको जोड़ते हैं तो अबव 95 बैठेगा, ठीक है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, 100 के अराउंड यहाँ पर ये इसका जो सम है वो बैठने वाला है। तो बेसिकली सबसे पहली बात तो हमें टेंशन नहीं लेनी है। अगर आप सीटेट क्लियर करना चाहते हो तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है, बस हमें सही गाइडेंस की जरूरत है। अगर हमें गाइडेंस सही मिलती है तो बिना कोचिंग के सीटेट आराम से क्लियर हो सकता है। अब ये तो है नहीं कि हमें 135 मार्क्स चाहिए, ठीक है, पेपर वन वालों को तो हंड्रेड मार्क्स मिल जाए, नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सेवन मिल जाए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, बीएड वालों के लिए रहता है कि इंटरव्यू पर उनको अच्छा इफेक्ट पड़ता है, इस वजह से जो बीएड के स्टूडेंट होते हैं उनके अगर अच्छे मार्क्स आ जाएं तो इफेक्ट पॉजिटिव होता है, प्राइवेट अगर वो इंटरव्यू देने जाते हैं तो। तो फिलहाल हम पेपर वन की बात कर रहे हैं, तो इजीली इस चीज को आप फॉलो करो। तो बेसिकली ये सब नंबर कैसे आ सकते हैं वो थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको हिंट दूंगा, फिर कुछ किताबें दिखाऊंगा इंपॉर्टेंट और थोड़े से टिप्स दूंगा, और डेफिनेटली अगर आप उसके अकॉर्डिंग चलोगे तो आप डेफिनेटली क्लियर कर पाओगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं सबसे पहले एनवायरनमेंट में, क्योंकि सबसे ज्यादा नंबर हम उसी में ला सकते हैं। एनवायरनमेंट में आपको करना क्या है, पहले तो एनवायरनमेंट की बेसिक चीजें आपको समझनी है कि उसमें क्वेश्चन जो टेन से फोर्टीन क्वेश्चन आते हैं वो बहुत आसान आते हैं, जिसे हर कोई कर लेता है, और ये आप कहीं पढ़ भी नहीं सकते क्योंकि ये पेडागोजी से रिलेटेड होते हैं, आपको अपनी समझ के अकॉर्डिंग आंसर करने होते हैं। ये आप पिछले दस साल के अगर सभी क्वेश्चन सोल्व करके देख लेंगे तो दस के में चौदह में से चौदह नंबर आप ले आएंगे। इसके अलावा जो एनवायरनमेंट के क्वेश्चन आते हैं वो एक बुक है उसके लिए, अगर आप वो बुक पढ़ लोगे ना तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो बुक मैं आपको अभी शो करने जा रहा हूं। सो गाइस, वैसे तो मैं किसी को बताता नहीं हूं, बट अगर आपके पास ये बुक है तो आपको एनवायरनमेंट कहीं और से पढ़ने की जरूरत नहीं है। इस बुक का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे सकता हूँ, ठीक है, और कोई भी प्रॉब्लम आए आप पूछ सकते हो। ये जो बुक है, चलो इसे रख लेते हैं। इस बुक में जो एनवायरनमेंट दिया है वो बहुत ही अच्छा दिया है और हर चैप्टर्स के बारे में इसमें बताया गया है, और साथ ही सभी सीटेट में आए प्रश्न आपको इसमें मिल जाएंगे। अगर आप एनवायरनमेंट में 25 प्लस नंबर लाना चाहते हो तो इससे बढ़िया बुक आपको और कहीं नहीं मिलने वाली है। ठीक है, इसका एग्जाम्पल है, ये बुक मेरे पास काफी पुरानी पड़ी है और स्लोथ एक क्वेश्चन आया था पिछले साल सीटेट में, वो इसी बुक से लिया गया था। तो ये बुक बहुत ही अच्छी बुक है, आप इसे खरीद कर एनवायरनमेंट में 25 प्लस नंबर ला सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope कि ये बात आप समझे होंगे। इसके अलावा एनसीईआरटी में जो सिक्स तक की एनसीईआरटी, अगर हम बात करें फोर टू सिक्स तक की एनसीईआरटी की बुक आती है एनवायरनमेंट की, वो भी आप चाहो तो एक बार पढ़ सकते हो और उसको पढ़ने से भी आपकी डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। तो ये दो काम कर सकते हो आप। और इस वो वाली जो बुक है जो मैंने आपकी अब लास्ट दिखाई थी, उसे पढ़ने में आपको बीस से पच्चीस दिन लग जाएंगे, एक घंटा अगर आप रोज देते हो तो। और साथ ही साथ मान लो पांच दिन आपको एनसीईआरटी पढ़ने में लगेंगे, तो एक महीना अगर एक घंटा रोज दोगे तो एनवायरनमेंट में आप 25 प्लस नंबर ला सकते हो, आपको कोई नहीं रोक सकता। अब बात करते हैं शिक्षण की। तो शिक्षण में आपको एक तो सिंपल बाल विकास पढ़ना है, जो हम बीएड और बीटीसी में पढ़ते आ रहे हैं। बाल विकास के 10 से 12 नंबर आपके इजीली 10 पे 12 नंबर हमेशा मिल जाते हैं। और साथ में पैडागोजी की अगर आपने पिछले 10 इयर्स की प्रैक्टिस की होगी तो उसमें से भी आप 15 में से 12 से 13 नंबर आराम से लेकर आएँगे। तो टोटल करें तो 22 बैठता है। तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि बाल विकास की तैयारी कर लीजिए। इसके लिए बुक है, ठीक है, यूनिक की बुक ले सकते हैं आप, या फिर यूथ, यूथ की बुक भी बहुत अच्छी है, वो मैं अभी आपको दिखा देता हूं इसकी। अगर आपके पास वो बुक है, वो वैसे तो आई थी सहायक अध्यापक के लिए, बट अगर आपको बाल विकास पढ़ना है तो वो बुक बहुत अच्छी है। अभी आपको शो करते हैं बुक, ठीक है फ्रेंड्स, ये वो बुक है, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, ये वो बुक है, ठीक है। ये किसकी है? ये यूथ प्रकाशन की बुक है, देख लेते हैं। ये लिखा है यूथ कंपटीशन टाइम्स। इसकी सहायक अध्यापक की चार बुक्स आई थी। ये बाल मनोविज्ञान के लिए है और बाल मनोविज्ञान इसमें बहुत अच्छा दिया हुआ है दोस्तों। इसे मैंने पूरी अच्छे से इसके नोट्स तैयार भी किए हैं। अगर आपको वो नोट्स चाहिए तो आप वो भी ले सकते हो। ये totally based on CTET है, जहां तक मैंने देखा है ये सी टेट पर बेस्ड है और ये बहुत अच्छी बुक है दोस्तों। अगर आप इसमें से बाल विकास पढ़ते हो तो आप डेफिनेटली अच्छा स्कोर कर पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। बाल विकास की प्रॉब्लम के बाद मैंने आपको पैडागोजी बताई है। दस, दस साल की पिछले अगर तुम पैडागोजी सी टेट की पढ़ लेते हो और साथ ही साथ जो आपने बीएड बीटीसी में शिक्षण की बुकें पढ़ी थी, अगर आप उस बुक का दोबारा रिवीजन कर लेते हो तो आपको शिक्षण में 22 प्लस से ज्यादा लाने से कोई नहीं रोक सकता। अब बात करते हैं मैथ के। अगर आपका मैथ टेंथ लेवल का है तो 14 क्वेश्चन तो आपके वैसे ही कंफर्म हो गए, क्योंकि मैथ बहुत आसान आता है। साथ में मैथ पैडागोजी आप कहाँ से पढ़ेंगे? बीटीसी की जितने भी मैथ्स की बुक है उससे प्रैक्टिस करो, प्लस थ्योरी पढ़ो। और साथ में बीएड की अगर बात करें तो बीएड में गणित शिक्षण नाम की एक बुक आती है, बीटीसी वालों को भी वो बुक ले लेनी चाहिए। अगर नहीं मिलती तो मुझे कांटेक्ट करें, मैं आपको बताऊंगा। तो अगर गणित शिक्षण की आप वो बुक ले लेते हो तो उसमें आप स्कोर कर सकते हो ट्वेंटी प्लस मैथ्स में, ठीक है। वरना ये है कि जिसका मैथ बहुत अच्छा है उसके फिफ्टीन नंबर इसमें आ जाते हैं, वो ट्वेंटी थ्री तक भी इसमें ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर ले आते हैं आराम से। और पैडागोजी मैथ्स की थोड़ी सी टफ और अजीब होती है, इस वजह से इसमें थोड़ी दिक्कत आती है। तो पैडागोजी पर ध्यान दें। बीएड की जो गणित शिक्षण की बुक है वो ले लें आज ही जाकर मार्केट से, उससे आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। अब हिंदी की बात करते हैं, अट्ठारह से बीस नंबर हिंदी में आराम से आ जाते हैं। और हिंदी में की जो सिंपल है वो आदित्य प्रकाशन की बुक मैं आपको बोलता हूं, आदित्य प्रकाशन की आप बुक खरीद लीजिए हिंदी की, उसे पढ़िए तो बारह से तेरह नंबर आपके पक्के हो जाएँगे। और इसके अलावा पैडागोजी अगर आप पढ़ते हो, पठन विकार हो गया, अशुद्धियाँ हो गई, और इसके अलावा हिंदी का महत्व हो गया, तो ये सब बुक्स अब अगर आप पढ़ेंगे हिंदी पढ़ाने के तरीके, जो कि आपको बीएड में एक हिंदी शिक्षण की बुक आती है बीए वालों के लिए, वो बुक लीजिए, उसमें सब कुछ दिया हुआ है इजली और बहुत पतली सी बुक है, सत्तर अस्सी पेजेस की, वो लीजिए आप हिंदी के लिए, अट्ठारह से बीस नंबर आराम से आ जाएँगे आपके। और अगर आप ज़्यादा टेंशन नहीं देना चाहते तो पिछले दस साल के हिंदी के क्वेश्चन पढ़ लीजिए और साथ में आदित्य प्रकाशन से आप हिंदी पढ़ सकते हो। और इसके अलावा आप ये बुक भी नहीं ले सकते तो मेरे पास एक पीडीएफ है किसी इंस्टीट्यूट की, आप मेरे से वो पीडीएफ ले लीजिए, उसे पढ़ लीजिए, तब भी आप इजीली कवर कर पाओगे। ठीक है, अब बात करते हैं संस्कृत और इंग्लिश की। ठीक है, तो संस्कृत अगर आपके पास है और हिंदी भी आपकी अच्छी है तो कोई प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। संस्कृत में एक गद्यांश पद्यांश आता है, संधि, लकार, समास, ये सब पाँच छह टॉपिक आप पढ़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और इंग्लिश की पैडागोजी में तो मैं बीएड को भी नहीं, बीटीसी के लिए आपको कहूँगा कि बीटीसी में जो इंग्लिश की बुक है और उसमें जो एजुकेशन शुरू में दी हुई है, जो मेथड्स ऑफ टीचिंग है, और इसके अलावा भी बहुत कुछ है, ठीक है, अप्रोचेज हैं, वो सब अगर आप पढ़ लें तो डेफिनेटली आप पंद्रह से अट्ठारह नंबर ले पाएँगे अगर आप एवरेज स्टूडेंट है। मैं यहाँ पर जो भी बात कर रहा हूँ वो एवरेज स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, कोई टॉपर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं पहले बता दूँ आपको, मैं खुद भी एक हमेशा से एवरेज स्टूडेंट ही रहा था, तो उसके बाद मैंने जब ट्रिक्स निकालनी शुरू की तब जाके नंबर खुद ब खुद बढ़ने लग गए। लास्ट ईयर भी टेट मेरे वन टेन नंबर थे और इसी ट्रिक से मैंने पढ़ाई की थी। और यही मैं आपको बता रहा हूँ कि ये फाइव के फाइव कोर्सेज जो सब्जेक्ट हैं, इसी प्रकार से इनकी पढ़ाई करो। अगर आप चाहते हो कि आप एक बुक खरीद लो और उसी में आपके सौ से ऊपर नंबर आ जाएं तो ये पॉसिबल दोस्तों नहीं है। पिछले दस साल के पेपर को जरूर सोल्व करके देखो, उसमें से बहुत कुछ आपको मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope कि आप बात समझ पाए होंगे और पांचों सब्जेक्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया है और इनका ऑल्टरनेट यही है कि पिछले दस साल के प्रैक्टिस आप जरूर करो, वरना इन सबसे भी कोई फायदा नहीं होगा। और बीएड की अगर मैं बात करूँ तो बीएड वालों को के दो पार्ट हैं। फर्स्ट है जिन्होंने बीए कर रखी है, सेकंड जिन्होंने बीएससी कर रखी है या फिर एमएससी, एमए, एमएससी कर रखी है, यानी आर्ट साइड और साइंस साइड। आर्ट साइड में एसएसटी सिक्सटी मार्क्स की आती है तो उन्हें एसएसटी पर बहुत ज्यादा फोकस करना है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। एसएसटी की पैडागोजी और उसकी अरिहंत की बुक आती है, वो खरीद लीजिए। सिर्फ और सिर्फ जो एसएसटी बेस्ड हो, और तो एनसीईआरटी भी पर भी आधारित होती है वो, तो वो ले लीजिए। साथ में एक एनसीईआरटी की पीडीएफ मेरे पास है साठ पेजेस की, वो ले लीजिए और इन्हें पढ़ें अगर आप तो कोई दिक्कत कभी नहीं आएगी। साथ में ग्रेजुएशन की बात करें तो इनके पास साइंस प्लस मैथ्स आता है और आपका मैथ्स तो ऑब्वियस अच्छा होगा अगर आप साइंस में हो तो मैथ्स में थर्टी में से आप ट्वेंटी सिक्स भी मार्क्स ला सकते हैं। और साइंस की बात करें तो सिक्स टू टेंथ की साइंस पढ़ लीजिए, ट्वेंटी फाइव तक मार्क्स यहाँ पर आपके आ जाएँगे, तो ओवरऑल फिफ्टी वन मार्क्स तो आपके सिर्फ इसी सेक्शन में बन जाते हैं। तो साइंस प्लस मैथ्स वालों जो भी अच्छे हैं अपने सब्जेक्ट में वो पहले ही अटेम्प्ट में बहुत अच्छे नंबर ला सकते हैं। खैर अगर आप दोबारा से इसे पढ़ना चाहो तो मुझे पता है कुछ समझ नहीं आएगा, इसलिए शुरू से ही वीडियो देखना। और जो भी है मुझे यही सब बताना था, शेयर करना था अपने मेथड अपने तरीके, तो मैंने आप सबको बता दिया है कैसे कैसे आपको पढ़ना है। वीडियो कैसी लगी बताएँ, और इसके अलावा कोई और तरीका हो जिससे अच्छे नंबर ला, लाए जा सकते हैं वो भी हमें बताएँ। और साथ ही साथ सपोर्ट कर सकते हैं आप हमको अगर आप करना चाहते हैं हमारे चैनल के लिए या फिर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के लिए, व्हाट्सएप ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। Thank you so much guys, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और हमें बताएँ कि ये खिचड़ी आपको कैसी लगी और इससे आपने क्या सीखा। Thank you so much guys, bye bye, take care.